नमस्ते दोस्तों, अभी ये <clears throat> मेरा Procus का जो dash cam है, मैं दिखा रहा हूँ आपको। Procus dash cam ये मॉडल है ambassador, और इसका साथ जो आया है पैकेजिंग में आपको दिखाई देगा ये एक GPS receiver, ये हो गया आपका dash cam, और उसका साथ ये आया हुआ है आपका <clears throat> जो गाड़ी का cigarette lighter, 12 volt to 5 volt DC to DC adapter. तो अभी मैं तो गाड़ी पे हूँ नहीं, रूम का अंदर हूँ, तो इसलिए मैंने 12 वोल्ट का मेरा यूपीएस का जो बैटरी है उसको use कर लिया, और इसको मैं पावर अप करूँगा और दिखाऊँगा कि इसको कैसे ऑपरेट करना है। मतलब आपको इसका साथ मैनुअल तो मिल जाएगा, it is very easy to read the manual, but मैं अभी जो दिखाऊंगा मतलब within five minute without reading the manual आपको ये ऑपरेट करना आ जाएगा, मतलब बिल्कुल ही आसान है। तो ये है मेन camera, इसका आपको दिखाई दे रहा है रियर camera और ये फ्रंट camera. ये बिल्कुल हाई डेफिनेशन camera है, थर्टी फ्रेम पर सेकेंड। और हाई डेफिनेशन मतलब इसका मैंने वीडियो रिकॉर्डिंग करके देखा, एंड इसका जो वीडियो रिकॉर्डिंग जो क्वालिटी है ना, it is compatible to any good quality sports cam, action cam. तो ये मैं तो बता सकता हूँ, मतलब मैंने दिन में इस इसमें से बाहर रिकॉर्ड करके देखा। ये बेसिकली आउटडोर camera नहीं है, इसको आपको गाड़ी का अंदर ही use करना है, लेकिन आप उसको कभी कभार बाहर भी use कर सकते हैं क्योंकि इसका रिकॉर्डिंग क्वालिटी अच्छा है। और मैंने जो देखा ये, ये लॉन्ग डिस्टेंस जो इसका जो व्यू फिश आई है, मतलब 170 डिग्री का करीब होगा, और फिश आई है तो ये आसान है कि आप रूम का अंदर भी कुछ भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। मतलब अगर लाइट कंडीशन ठीक है तो बढ़िया हाई डेफिनेशन रिकॉर्डिंग हो जाता है, हाई क्वालिटी रिकॉर्डिंग होता है। मैंने लैपटॉप में प्लेबैक करके देखा, बहुत ही बढ़िया रिकॉर्डिंग होता है। तो इसमें जो बटन्स है, एक तो इसका अंदर एक inbuilt बैटरी है, वो खोलने से पता लगेगा, मैंने खोल के देखा नहीं, बट I think इसको खोल सकते हैं आराम से। तो वो बैटरी क्या है मैं देखूंगा बाद में, बट बेसिकली वो बैटरी जब ये आएगा आपको शिपमेंट में, जब खोलेंगे ना उसको, वो ये बेसिकली चार्ज होके नहीं आता है, तो उसको चार्ज करना पड़ता है। तो पहला मेरा confusion जो था, एक तो ये GPS receiver इसका साथ दिया हुआ है, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम receiver, मतलब जियो टैगिंग। आपका वीडियो आपने जो रिकॉर्ड कर लिया आ, गाड़ी चलाते हुए, ऑटोमेटिक रिकॉर्डिंग होता है। जब पावर अप होगा ना, this camera would be automatically start recording. तो और वो लूप रिकॉर्डिंग होता है, लूप मतलब आपका हर video five minute, three minute, one minute ऐसे करके आप सेट कर सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन में जाके। और एक बता देता हूँ कि ये WiFi एनेबल camera है, इसमें WiFi है, और इसको आप आपका जो स्मार्टफोन है उसके साथ पेयर कर सकते हैं। उसके लिए जो ऐप आता है वो आप Google Play store से डाउनलोड कर सकते हैं, उसका नाम है kakaOK। तो उसको डाउनलोड करके आप दोनों को पेयर कर सकते हैं, आपके स्मार्टफोन, android स्मार्टफोन और इसको। तब क्या होगा, आपका जितना camera का कॉन्फ़िगरेशन आप मोबाइल फ़ोन से कर सकते हैं, और इसका जो वीडियो जो लेंस का जो व्यू है वो आपको आपका स्मार्टफोन पे भी दिखाई देगा। तो वो एक बहुत ही बढ़िया फीचर है इसका, रिमोटली कॉन्फ़िगर करने का, मतलब 50 टू 60 फीट रेंज में शायद हो जाएगा। तो वो तो ठीक है, बट बेसिकली मेरा confusion था कि ये GPS जो दिया हुआ है, जब मैं वीडियो रिकॉर्डिंग जब मेरा होगा when I drive the vehicle, तो उसमें इसका use क्या है। उसका use ये है कि when you take the back backup from your micro S D card, इसमें एक माइक्रो एस डी कार्ड आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा और वो one twenty eight K B, one twenty eight G B तक सपोर्ट करता है माइक्रो एस डी कार्ड। आपको ऐसे करके डालना पड़ेगा और इसको यहाँ डालने का पहले टेन एक्स स्पीड का होना चाहिए micro S D card, ten X speed, क्योंकि हाई हाई डेफिनेशन वीडियो है। हाई डेफिनेशन वीडियो स्टोर करने के लिए फास्ट होना चाहिए टेन एक्स। तो इस ये डी फैक्टो है आजकल टेन टेन एक्स जो स्पीड है। तो one twenty eight G B तक ये सपोर्ट करते हैं। मेरा कार्ड सिक्सटी फोर जी बी का है। तो इसको आपको पहले फॉर्मेट करना पड़ेगा आपका कंप्यूटर में। अगर आप विंडोज़ टेन use कर रहे हैं तो विंडोज़ टेन में आपको जो फाइल सिस्टम है, फाइल एलोकेशन जो होगा आपका एक टू एग्जैक्टली मैं फैट नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन यूनिट जो फाइल्स सिलेक्ट करना पड़ेगा आपका फॉर्मेट ऑप्शन में जाके, उसमें आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा thirty two kilo byte, thirty two kilo byte. तो ये इसका, इस camera के लिए जो है ना वो आपको याद करके उसको फॉर्मेट करना पड़ेगा। तो पहले तो आपने लैपटॉप में इसको फॉर्मेट कर लिया, उसके बाद इसमें डाल के भी आपको फॉर्मेट करना पड़ेगा। इसमें डाल में भी, इस, इसमें डालने के बाद भी आपको फॉर्मेट करना पड़ेगा। और अगर आप camera को ऐसे होल्ड कर रहे हैं तो ये आपका रियर camera हो गया, ये फ्रंट camera हो गया। कार्ड को आप ऐसे डाल दीजिए, जस्ट थोड़ा सा हल्का सा पुश कर दीजिए, बिल्कुल लाइट वेट camera है। और इसका तीन, तीन बटन से एक, चार बटन से एक दो तीन चार, वन सॉरी हाँ वन टू थ्री और ये साइड में फोर। ये पावर बटन है जो साइड में जो है, ये this is the power button. इसमें ओके भी एक लिखा हुआ है, आपने देखा होगा ओके। तो ये दो फंक्शन होता है, इसमें दिखाऊंगा आपको। और इसमें ये जो है सेटिंग्स सेटिंग्स बटन है, ये सेटिंग्स अलग-अलग सेटिंग्स में अप डाउन करने के लिए डाउन बटन है, ये डाउन एरो दिखाया हुआ है। और ये मल्टी फंक्शन, फंक्शन बटन है, आ, ये आप स्क्रॉलिंग में आप करने के लिए भी इसको use हो, use कर सकते हैं आप। अभी इस बैटरी को, इस camera को मैंने चार्ज करके रखा हुआ है ऑलरेडी। तो चार्ज करने के लिए मैंने, अभी तो मैं गाड़ी पे हूँ नहीं, इसीलिए मैंने ये 12 वोल्ट जो मेरा बैटरी है, यहाँ से मैंने ये, ये एक कनेक्टर use किया, बहुत ही बढ़िया है ये। यहाँ से मैंने एक क्रोकोडाइल क्लिप जो मेरा है बड़ा वाला, इसमें से मैंने निगेटिव सप्लाई को लेने के लिए यहाँ लगाया, ये पॉजिटिव है, ये निगेटिव है। और यहाँ से मैं camera को अभी पावर देने का टाइम पे मेरा confusion आपको भी होगा, मेरा confusion हुआ था कि इसको पावर देने के लिए इसमें एक माइक्रो usb स्लॉट है, ये mini USB, सॉरी माइक्रो नहीं mini USB, ये देखिए mini USB स्लॉट है। तो इसको ये, ये भी जो, जो डीसी सप्लाई adaptor आ रहा है, cigarette lighter जो adaptor है DC to DC 5 volt वाला, ये भी इसमें लग सकता है डायरेक्ट। तो ये आप डायरेक्ट लगा सकते हैं अगर GPS नहीं लगाएंगे तो। तो GPS का use ये है कि आप जब वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे, एक सॉफ्टवेयर है gpsplayer, वो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, आप आपका लैपटॉप में डाउनलोड करके जब वीडियो प्ले करेंगे ना, आप एग्जैक्टली आपको मैप भी दिखाई देगा और आपका गाड़ी कहाँ पे था वो मैप में दिखाई देगा मतलब। सो वो यूटिलिटी है कि कभी कभार कुछ इंसिडेंस है तो आपको कहाँ पे वो इंसिडेंस हुआ था तो आपको पता लग जाएगा। So that is the utility of this GPS. तो वीडियो रिकॉर्डिंग होगा तो मतलब जियो टैगिंग भी होते रहेगा, टाइम, डेट, लोकेशन, एवरीथिंग, मतलब ऑल्टीट्यूड वगैरह जितना है वो सारा इंफॉर्मेशन होगा। तो इसको पावर अप करने के लिए एक्चुअली आप इसको use नहीं भी कर सकते हैं GPS receiver को, और GPS receiver को use भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। अगर आप GPS receiver को use करेंगे then you will have to connect your power power source. GPS में आप देखेंगे तो एक और एक mini USB स्लॉट है, यहाँ पे आपको लगाना पड़ेगा। ये जो पावर सप्लाई वाला जो है ना उसका mini USB, इसको यहाँ लगाना पड़ेगा। ये लगा दिया मैंने, ये GPS लगा दिया। फिर GPS का जो ये mini USB वाला ये जो है socket, इसको यहाँ जो mini USB स्लॉट है इसको पावर अप करने के लिए इसमें लगाना पड़ेगा यहाँ। तो अभी मैंने बैटरी से, इस बैटरी से पावर नहीं दिया है, ऑलरेडी मेरा बैटरी इसमें चार्ज है। मैं अभी जस्ट क्विकली दिखा देता हूँ इसका मेनू वगैरह कैसे कॉन्फ़िगर आप कर सकते हैं। इसको ऑन करने के लिए बिल्कुल ही आसान ही है, जस्ट एक बार प्रेस कीजिए, ये देखिए रेड ब्लिंक हो रहा है, बूटिंग हो गया, स्टार्ट हो गया। देखिए इसका फ्रंट व्यू देखिए ना कितना क्वालिटी हाई रिजोल्यूशन है मतलब। और इसमें नाइट विजन है, इस camera में नाइट विजन है। और नाइट विजन मतलब इसमें इंफ्रारेड निकालते हैं, एलईडी इंफ्रारेड निकालते हैं इसमें। तो मैंने अभी नाइट विजन डिसेबल करके रखा हुआ है, ये नाइट विजन डिसेबल करके रखा हुआ है, उसका वजह से ये चार्ज नहीं था बैटरी। अभी मैं अभी दिखाता हूँ इसको, अभी पावर अप में करता हूँ यहाँ से।
ये एक्चुअली मैंने स्क्रीन सेवर ऑन करके रखा हुआ था। आप पावर सेविंग के लिए स्क्रीन सेवर आप अगर देखेंगे तो ये फुली चार्ज्ड है, फुली चार्ज्ड है। ये राइट साइड में जो अभी स्क्रीन सेवर ऑन है, मैं स्क्रीन सेवर, ये सेटिंग्स बटन है, सेटिंग्स ये बीच वाला, ये सॉरी ये रिकॉर्डिंग चल रहा है ना, ये आप जब ऑन करेंगे अपने आप रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगा। तो रिकॉर्डिंग को बंद कीजिए। हाँ, रिकॉर्डिंग बंद हो गया वीडियो। अभी फिर इसको एक बार प्रेस कीजिए, ये जो ये मिडिल बटन सेटिंग्स के लिए। अभी ये अलग-अलग सेटिंग्स आ गया, रिजोल्यूशन, लूप रिकॉर्डिंग, वाइड जो है ना, मतलब वाइड व्यू के लिए डब्ल्यू डी आर, एक्सपोजर वगैरह है। तो स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं आप इसको, स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं ऐसे ऐसे। रिकॉर्ड ऑडियो, अभी ये जो ओके है, ओके मतलब सपोज इस पर्टिकुलर जो मेनू है, ये पर्टिकुलर मेनू सेट, सेट करना है आपको। हाँ, इस पर्टिकुलर मेनू सेट करना है, इसको प्रेस कीजिए, इसको प्रेस कीजिए। अभी ये ऑन है, ऑडियो ऑन है, मतलब आपका वीडियो का साथ ऑडियो होगा। अगर वीडियो का साथ ऑडियो नहीं सही है, आप इसको ऑफ कर सकते हैं। ऑफ करने के लिए आप स्क्रॉल अप कीजिए और ओके दबाइए। अभी हमें ऑन करके रखना है, ओके कर दिया। तो ये audio recording, audio date stamp वगैरह जो है, ये आप यहाँ सेट कर सकते हैं, ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हैं। आप जाने के लिए ये है और डाउन जाने के लिए ये है। अभी ऑन करता हूँ, ऑन करने के लिए एक बार प्रेस करना है, ऑन। फिर और एक बार दबाएंगे तो इसमें और कुछ कुछ ऑप्शन आएगा, जैसे WiFi, WiFi आ गया, डेट टाइम, डेट टाइम पहले आपको डेट टाइम सेटिंग करना पड़ता है यहाँ पे। ये जैसे 2021 आज तीन थर्ड जनवरी है, टाइम नौ बजकर एक मिनट। तो ये सारा सेटिंग्स आप कर सकते हैं यहाँ से। फिर और एक बार दबाइए, निकाल गया यहाँ से। नाइट मोड, नाइट मोड में क्या होता है, आपका अंधेरा में हल्का सा लाइट होगा ना, ये रिकॉर्डिंग कर लेगा आपका क्लोज डिस्टेंस पे। लॉन्ग, लॉन्ग डिस्टेंस तो कवर नहीं करेगा, बट क्लोज अप में वो थोड़ा बहुत रिकॉर्डिंग बढ़िया से कर लेता है अंधेरा में, मतलब थोड़ा सा हल्का सा लाइट होना चाहिए। ओके करके सॉरी ओके करके देखिए, ये ऑफ है, ऑन है और ऑटो है। ऑटो होगा तो अपने आप अंधेरा डिटेक्ट करेगा। ऑटो करके रख देता हूँ, ऑटो करके रख दिया। ओके, यहाँ से एक बार प्रेस करना है, ऑटो हो गया। स्क्रीन सेवर, ये स्क्रीन सेवर है, स्क्रीन सेवर मैंने इनेबल करके रखा था, इसको डिसेबल कर देता हूँ। ये, ये 15 सेकेंड में था, अभी इसको आप जाके ऑफ कर देता हूँ।
ये फोकसिंग नहीं हो रहा है। हम्म, ऑफ हो गया, स्क्रीन सेवर ऑफ हो गया। अभी फिर यहाँ से निकालता हूँ। हम्म, तो ये आसान है। अगर आपको वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू करना है, इसको एक बार प्रेस करना है, ये रिकॉर्डिंग शुरू हो गया, रिकॉर्डिंग शुरू हो गया। ये अभी फाइव मिनट करके रखा हुआ है, रिकॉर्डिंग ऑफ हो गया। आ, फिर इसका साथ जो रिकॉर्डिंग हो रहा है, ये रियर व्यू का भी रिकॉर्डिंग हो रहा है अभी। ये रियर व्यू का भी रिकॉर्डिंग हो रहा है। मैं अभी देख, दिखाता हूँ आपको। अगर मैं थोड़ा लाइट कम कर देता हूँ, आप देखेंगे अगर मैं नाइट मोड होगा ना, ये देखिए ये जो ब्लिंक हो रहा है ना एलईडी, ये इंफ्रारेड है एक्चुअली। ये मैं खाली आँख से अगर देखूँगा ना इस camera में, ये आपको दिखाई नहीं देगा। ये अगर camera में आप डायरेक्ट देखेंगे ना, ये अब मेरे, मैं मेरा मोबाइल फ़ोन से जो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना, उसका वजह से इसका वो आपको ये लाइट दिखाई दे रहा है, क्योंकि उसको अंधेरा हो गया ना, तो it is trying to light up. इस ये जो मेरा मोबाइल फ़ोन का जो फ्रंट वाला पोर्शन ये रिकॉर्ड, वो भी रिकॉर्ड कर रहा है। सो, और मेरा फेस भी शायद वो रिकॉर्ड कर रहा होगा रियर camera से। ये मतलब इंफ्रारेड एक्टिवेट हो गया इसका नाइट व्यू एनेबल करते ही। तो अभी थोड़ा लाइट मिल गया तो ये कम हो गया। फिर यहाँ पे इस बटन को अगर आप रिकॉर्डिंग स्टार्ट करना है, प्रेस कर दीजिए, और ये जो रेड बटन है और ये रेड एक लाइट है, ये ब्लिंक करना शुरू करेगा। सॉरी, मैं स्मार्टफोन से एक्चुअली ठीक नहीं होता है, ये हैंडी cam से करने से ठीक होता है। मैं स्मार्टफोन से कर रहा था रिकॉर्डिंग, इसमें लाइट जो है थोड़ा कम करना पड़ेगा। हाँ, अभी देखिए ये जो ब्लिंक हो रहा है रेड, मूवी camera का एक आइकॉन है। अभी ये वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है। अभी इसको आप एक बार प्रेस कर दीजिए, ऑफ हो गया। अभी आपको सडनली ऑडियो सपोज रिकॉर्डिंग करने का पहले म्यूट करना है, तो इस बटन को एक बार प्रेस करना है। तो अभी देखेंगे आप ये जो माइक्रोफोन का आइकॉन है उसमें वो रेड बार आ गया है, क्रॉस करके म्यूट हो गया। ये वीडियो में ऑडियो मतलब आएगा नहीं, म्यूट हो गया। और ये आपको दिखाई दे रहा है, आ, जो WiFi का आइकॉन दिखाई दे रहा है, WiFi एनेबल कर सकते हैं आप। तो अभी तो पेयर नहीं है मेरे स्मार्टफोन से।
अभी मैं एक काम करता हूँ, हाँ अभी अभी मैं दिखाता हूँ आपको। अभी फ्रंट camera का व्यू दिखाई दे रहा है। अगर इसको थोड़ी देर के लिए प्रेस करके रखेंगे आप, थोड़ा देर के लिए, ये अभी ये देखिए मेरा मेरा फेस दिखाई दे रहा है और फिर ये फ्रंट camera दिखाई दे रहा है। तो ये आप कर सकते हैं। और एक बार दबाने से दोनों स्क्रीन आ गया, एक बैक स्क्रीन, फ्रंट स्क्रीन और दोनों मतलब फ्रंट बैक दोनों, और ये फ्रंट ओनली। तो ये इस बटन का काम वो है। अभी इस बटन का काम ये है कि अभी आप मूवी मोड में है, ये मूवी मूवी मोड में है और इस इसको एक बार प्रेस करेंगे तो ये अभी camera मोड में चला गया, ये camera का आइकॉन दिखाई दे रहा है। तो और एक बार प्रेस करेंगे, ये प्रीव्यू, मतलब आप पुराना वीडियो अगर आपको देखना है वो आप प्रीव्यू कर सकते हैं, मतलब आगे जा सकते पीछे जा जा सकते इससे ये ये वाला बटन से स्क्रॉल करके करके। ये पहले वाला वीडियो पे चला गया, पता नहीं क्या रिकॉर्डिंग हो रहा था ये। तो अभी इसको प्ले करना है तो इसको प्रेस करना है, बस कुछ नहीं, ऐसे ही कुछ रिकॉर्डिंग हो गया होगा। तो वही है, मतलब इसमें आपको दिखाई दे रहा है फाइल नेम दिखाई दे रहा है, ये एम पी फोर। आगे जाएंगे तो इसको क्लिक करेंगे तो पहला वाला वीडियो फिर निकाल गया, दोबारा के camera मोड में आ गया मतलब। फिर यही है, मतलब इसको ऑपरेट करना बिल्कुल आसान है। अभी इसको पावर अप करने के लिए मैंने बता दिया, ये GPS receiver का एक साइड में आपको पावर देना है फाइव वोल्ट, और एक ये वाला केबल जो है mini usb यहाँ लगा देना है। आपका camera ऑन हो गया और चार्जिंग भी चलेगा यहाँ पे, चार्जिंग ये इंडिकेशन आ जाएगा यहाँ पे। और अगर इस ट्वेल्व वोल्ट से मैं इसको पावर अप करना है तो मैं इसका ये वाला पॉजिटिव जो है पॉजिटिव में यहाँ लगा दिया, ये पॉजिटिव, और ये निगेटिव जो है मैंने यहाँ निगेटिव में लगा दिया, निगेटिव में लगा दिया। तो अभी क्या हुआ, आपको डायरेक्ट देखिए आप एक आइकॉन आप, क्योंकि अभी जो पावर आ रहा है ये GPS होके आ रहा है, ये जी, ये GPS receiver जो है, GPS को आपको गाड़ी का वो फ्रंट जो है ग्लास उसमें आपको लगाना है, क्योंकि इसको बाहर से सिग्नल मिलता है सेटेलाइट से, इसलिए वो क्लोज्ड एनक्लोजर एनक्लोजर में जब रखेंगे ना उसको सिग्नल ऐसा जगह पे रखना है कि सिग्नल सेटेलाइट का सिग्नल मिल मिल रहा है। तो इसको आप यहाँ पे जब लगा दिया, आप और एक आइकॉन आपको दिखाई दे रहा है, देखिए ये, ये जो एक ब्लिंक कर रहा है ना, now GPS is activated. तो अभी कुछ भी आप रिकॉर्डिंग करेंगे तो आप बाहर में जब गाड़ी लेके जाएंगे, अभी तो रूम का अंदर हूँ इसलिए सिग्नल पकड़ने का कोशिश कर रहा है, but it is not fixing, not locking.
हो, हो नहीं रहा लोकेशन वो आपको बता नहीं पाएगा एग्जैक्टली तो आपको बाहर जाना है उसके लिए ओपन स्पेस में। तो ये ये फिर बढ़िया camera है and it's very high definition it records very good quality video I have tested it and definitely it is worth the price मतलब आप इसको as a even sports cam जैसे भी use कर सकते हैं। इसका साथ ये सक्शन कप सक्शन कप माउंट दिया हुआ है, इसमें जो आप गाड़ी का उसमें लगा सकते हैं। और इसका नीचे ऊपर, क्योंकि आप camera ऐसे रख लगाएँगे ना गाड़ी में, और ये भी रिकॉर्डिंग हो रहा है क्योंकि फ्रंट बैक दोनों का रिकॉर्डिंग चल रहा है। रिकॉर्डिंग बंद कर दिया मैंने। अभी ये एक स्लॉट है जिसको आप यहाँ पे इसको अंदर कर सकते हैं इजीली इजीली इसको थोड़ा लाइट कर देता हूँ, अंधेरा है थोड़ा। ये थोड़ा देख लीजिए ध्यान से और इसको ऐसे प्रेस पुश कर दीजिए। तो ये आपको बेसिकली गाड़ी का ग्लास में लगाना है and that is it. Very easy to operate and formatting. Yes, अभी दिखाता हूँ मैं। अभी सारा वीडियो सपोज मुझे फॉर्मेटिंग करना है, uh, सारा वीडियो सपोज फॉर्मेटिंग करना है, ये format, this is the format. Okay button press करना है, ये ओके, फिर दोबारा ओके, बोल रहा है कि all data will be deleted, फिर नीचे जाता हूँ ओके, फॉर्मेट हो गया। फिर निकालता हूँ प्रेस करके, हम्म, अभी म्यूट, इसका ऑडियो म्यूट है अभी इसको, क्योंकि इसका इसको मैंने प्रेस किया था ना। अभी वीडियो रिकॉर्डिंग होगा तो ऑडियो रिकॉर्डिंग भी होगा। So that is it my friends, very good camera, you will enjoy it. Thank you very much, bye bye, bye for now, stay safe, take care. और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए ज़रूर <laughs> क्योंकि वो मुझे अच्छा लगता है। That's all, all the best. और इसको स्विच ऑफ करने के लिए प्रेस करके रखिए बस।